Hello दोस्तों, welcome to my YouTube channel. जैसा आप जानते हैं मेरा नाम है जितेंद्र यादव और मैंने इससे पहले आपको percentage का बहुत कुछ पढ़ा दिया है। आज हम percentage का लास्ट पार्ट पढ़ेंगे और इसमें सीखेंगे कमीशन बेस्ड क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो I know कि आप सभी को इनमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रही होगी क्योंकि कमीशन बेस्ड क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनका कंसेप्ट क्लियर हो नहीं पाता हमसे ना खुद से। तो चलिए आज सीखते हैं कमीशन बेस्ड क्वेश्चंस को और उन्हें कैसे सॉल्व करते हैं। जैसे इस क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है कि एक विक्रेता कुल बिक्री पर नौ percent कमीशन लेता है, है ना। आगे बोला है तथा बारह हजार रुपये से ऊपर की बिक्री पर तीन percent बोनस लेता है। मतलब अगर बारह हजार तक अगर वो बेचता तो उसे नौ percent का कमीशन मिलना था, लेकिन अगर वो उससे ऊपर जाता तो तीन percent का उसे बोनस मिलता है। तो बोला है यदि वह तेरह सौ बीस रुपये कमीशन के रूप में प्राप्त करता है तो बताओ कि उसने कितने रुपए की बिक्री की होगी। तो देखिए अगर वो बारह हज़ार तक जाता है, कहाँ तक जाता है, बारह हज़ार तक, तो मान लीजिए बारह हज़ार रुपये है। अगर वो यहाँ तक करता तो उसे कितना कमीशन मिलता, आप कहते हैं नौ percent मिलता। लेकिन अगर वो बारह हज़ार से ज़्यादा करता, थोड़ा सा भी ज़्यादा करता, मान लीजिए बारह हज़ार प्लस, हो सकता है वो तेरह हज़ार की कर रहा है, चौदह हज़ार की कर रहा है, कुछ कितने की भी कर रहा हो, तो बारह हज़ार अगर प्लस की वो कर रहा है तो उसे नौ percent कमीशन तो मिल ही रहा है, प्लस तीन percent क्या मिल रहा है, आप कह देंगे बोनस। कितना मिल रहा है, तीन percent बोनस मिल रहा है। तो टोटल ओवरऑल से मिल कितना रहा है, आप कहेंगे बारह percent, क्योंकि यहाँ मिल रहा है आपको बारह percent. तो आप एक बात बताओ मेरे को कि यहाँ पर, यहाँ पर हमें ये नहीं पता ना कि कितने ऊपर की कमाई कर रहा है, मतलब बारह हज़ार से कितना ज़्यादा बेच रहा है। तो हम क्या करते हैं, हमें ये पता है कि यहाँ तक वो कितने की बिक्री कर रहा है, बारह हज़ार तक की, तो उसे नौ सौ रुपये की क्या मिलनी चाहिए थी, कमीशन मिलनी चाहिए थी। लेकिन इस पर अगर मैं तीन percent कमीशन और दिला दूं इसे, है ना, तो देखिए पहले वो कितने ले रहा था, आप कहेंगे तेरह सौ बीस रुपये ले रहा होगा वो, है ना, कमीशन के रूप में दिया हुआ है क्वेश्चन में कि वो तेरह सौ बीस रुपये लेता है। अगर मैं बारह हज़ार का तीन percent और दे दूं उसे, अब हम दे क्यों रहे हैं, ताकि ओवरऑल पर मुझे बारह percent मिल जाए। देखिए बारह हज़ार से ऊपर की कमाई पर वो बारह percent ले रहा है, तो मैं क्या करता हूँ कि मैं यहाँ पर भी उसे बारह percent कमीशन दे देता हूँ अपनी साइड से, है ना। हम अगर इसे तीन percent अपनी साइड से और दे दें तो इसको टोटल में ये जितनी भी कमाई कर रहा है स्टार्टिंग से जीरो से लेकर बारह हज़ार प्लस तक पर इसे पूरा कितना कमीशन मिल जाएगा, आप, आप कहेंगे इसको मिल जाएगा पूरा बारह percent. तो बस हमने इसका तीन percent और निकालना, तो आप जानते हैं तीन percent हटाएंगे तो नीचे सौ, तो यानी कि इसे तीन सौ साठ रुपये और मिल जाने चाहिए थे। तो देखिए इसे तेरह सौ बीस रुपये मिले थे, लेकिन अगर हम इस पर तीन percent और कमीशन दे दें इसे बारह हज़ार की बिक्री तक पर, तो इसको तीन सौ साठ रुपये और मिलेंगे। तो आपने कह दिया तीन सौ साठ और मिल जाएंगे, तो इसको मिले आपको सोलह सौ अस्सी रुपये कमीशन मिला होता, है ना, कितना मिला होता, सोलह सौ अस्सी। तो अब जानते हैं कि आपको कुल बिक्री पर इसे कितना कमीशन मिल रहा है, आप कहेंगे बारह percent. तो अगर मान लें हम कि x जो है वो कुल बिक्री है, तो इसी का तो बारह percent, x का जो बारह percent वही तो तेरह सौ बीस, सोलह सौ अस्सी, सॉरी कितना है सोलह सौ अस्सी। अब ये सोलह सौ अस्सी क्यों ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर इसे तीन percent कमीशन नहीं मिल रहा था, तो हमने क्या किया तीन percent कमीशन और दे दिया इसको। तो तीन सौ साठ रुपये जो नहीं दिए थे कंपनी ने इसे बोनस के, वो हमने इसे बोनस और दिला दिया, तो और ज़्यादा ऐड हो गए, तो सोलह सौ अस्सी हो गए। आप इसे काट लो ये कितना हो जाएगा, बारह एकम बारह और बारह चौक अड़तालीस, एक सौ चालीस। तो आप जानते हैं जो सौ है उधर जाएगा गुणा में, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चौदह हज़ार। यानी कि उसने कुल बिक्री कितनी करी होगी, चौदह हज़ार रुपये की अगर उसने बिक्री करी होगी, है ना, तब उसे जाकर कितना बोनस मिला होगा, तीन परसेंट का बोनस प्लस नौ परसेंट का ओवरऑल इन जो उसकी कमीशन है, तो टोटल मिलेंगे उसे तेरह सौ बीस रुपये। अब आप कहेंगे कि मैंने सोलह सौ अस्सी क्यों लिखा, तो बस हमने इसलिए रखना होता है कि हमें ओवरऑल का पता चल जाए, है ना, ओवरऑल का क्या हो जाए, पता चल जाए कि भाई ओवरऑल पर उसे कितना मिल रहा है। तो यहाँ पर देखिए तीन परसेंट कम मिल रहा था क्योंकि यहाँ बारह परसेंट मिल रहा था, तो हम क्या करते हैं तीन परसेंट इसे बारह हज़ार पर और कमीशन दे देते हैं। तो चलिए ऐसा ही सेम एक और क्वेश्चन लेते हैं और उसे सॉल्व करते हैं। जैसे इसमें दिया हुआ है कि एक कंपनी अपने विक्रेता को कुल बिक्री पर तेरह परसेंट कमीशन देती है, तो कुल पर तेरह परसेंट दे रही है तथा पंद्रह हज़ार से ऊपर की बिक्री पर दो परसेंट का बोनस भी देती है। यदि विक्रेता को की कुल आय, आय का मतलब वही जो कमीशन है उसका, वो छः हज़ार नौ सौ रुपये है, तो कुल बिक्री हमें बतानी है। तो आप जानते हैं कि पंद्रह हज़ार तक पे वो बोनस दे रही है आपको, तो आपने कहा पंद्रह हज़ार तक पर कितना दे रही है, तो ये पंद्रह हज़ार लिख लो आप। तो पंद्रह हज़ार तक पर जो बोनस दे रही है वो दे रही है तेरह परसेंट, यानी कि उसे यहाँ तेरह परसेंट कमीशन मिल रहा था। लेकिन अगर वो पंद्रह हज़ार से ऊपर की कमाई करता है, मान लीजिए पंद्रह हज़ार प्लस की अगर वो कमाई कर रहा है, तो जो उसको बोनस मिल रहा है वो दो परसेंट एक्स्ट्रा मिल रहा है, यानी कि तेरह परसेंट तो मिल ही रहा है प्लस दो परसेंट और मिल रहा है। तो आप जानते हैं कि कितना हो जाएगा, इसको मिल रहा है यहाँ पर पंद्रह परसेंट। तो बस हमने क्या करना है, यहाँ पर भी पंद्रह परसेंट बना लेना है। आप जानते हैं कि जो इनकम हो रही है वो छः हज़ार नौ सौ रुपये हो रही है। कब? जब इसे तेरह परसेंट पंद्रह हज़ार तक पर मिल रहा है और पंद्रह परसेंट पंद्रह हज़ार से ऊपर की बिक्री पर मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे, दो परसेंट की और इस पर इसको क्या दे देंगे, कमीशन दे देंगे। तो पंद्रह हज़ार का अगर आप दो परसेंट निकालें तो परसेंट हटाएंगे तो जीरो तीस, तो तीन सौ रुपये इसको और क्या होने चाहिए थे, मिलने चाहिए थे। तो आप जानते हैं कि अगर इसे दो परसेंट हम कमीशन यहाँ पर और दे दे तो तेरह प्लस दो पंद्रह परसेंट कमीशन हो जाएगा, जो कि ओवरऑल पर भी पंद्रह परसेंट हो जाएगी, क्योंकि यहाँ भी पंद्रह परसेंट और पंद्रह हज़ार से ऊपर पर भी पंद्रह परसेंट। तो बस हमने क्या कर लेना है, इसमें तीन सौ और ऐड कर लेना है। तो जीरो जीरो नौ और तीन बारह का दो हासिल लगेगा, यानी कि बहत्तर सौ रुपये से क्या मिलनी चाहिए थी, कमीशन मिलनी चाहिए थी। अब देखिए आपको पता चल गया कि ओवरऑल पर कितना हो रहा है, बहत्तर। तो पंद्रह परसेंट यानी कि एक्स, यानी कि ओवरऑल जो उसने इनकम की होगी एक्स मान लें अगर, तो एक्स का ही तो पंद्रह परसेंट उसे कमीशन मिला होगा। आप कहेंगे क्यों मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर भी पंद्रह परसेंट और यहाँ पर हमने पंद्रह परसेंट खुद दे दिया उसे, उसे मिल रहा था तेरह परसेंट, दो परसेंट मैंने अपनी तरफ से एक्स्ट्रा दिया है तो हो गया पंद्रह परसेंट। और इसी की वैल्यू कितनी है, आप कहेंगे बहत्तर सौ। तो आप जानते हैं कि ये तो उधर जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा, एक्स बराबर बहत्तर सौ गुणा सौ बटे में पंद्रह। अगर आप इसे पंद्रह से काटेंगे, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह ते पैंतालीस, पंद्रह चौक साठ और पंद्रह पंजे पचहत्तर तो ज़्यादा हो रहा है, तो पंद्रह चौक चार बार में पंद्रह चौक साठ, बचा कितना? पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, तो अड़तालीस हजार। कितने की? अड़तालीस हजार की उसने क्या की होगी? टोटल बिक्री की होगी। तो I hope अब आपको ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई होगी कि जितने पर, देखिए हमने यहाँ क्या देखना होता है कि ओवरऑल पर हम उसको इक्वल बना लें, क्योंकि हमें यहाँ आय नहीं पता, यानी कि ना तो हमें ये पता है कि वो कितना बेच रहा है। यहाँ तो पंद्रह हज़ार प्लस कह दिया, अगर उसने कहा होता कि भैया सत्रह हज़ार की बेच रहा तो मैं पंद्रह परसेंट निकालता और इसका तेरह परसेंट निकालता और ऐड कर लेते हैं ना। अब हमें नहीं पता होता उसने कुल बिक्री कितने की की है, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो तेरह परसेंट है तो इससे दो परसेंट कम दे रहा था तो हम इसे दो परसेंट और दिला देते हैं। तो I hope अब आपको ये क्लियर हो गया होगा। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं सही सेम, और उसे भी सॉल्व करते हैं। जैसे इसमें दिया हुआ है कि एक कंपनी अपने विक्रेता को कुल बिक्री पर बारह परसेंट कमीशन देती है तथा चौदह हज़ार से ऊपर की बिक्री पर तीन परसेंट बोनस भी देती है। तो यहाँ चौदह बोल दिया, कोई बात नहीं, हमने यहाँ कर लिया भाई चौदह हज़ार तक अगर हम करते तो हमें कितना मिलता, आप कहते हैं हमें मिलता भाई बारह परसेंट कमीशन। लेकिन अगर मैं चौदह हज़ार से थोड़ी सी भी ज़्यादा इनकम करूँगा तो मुझे तीन परसेंट का बोनस मिलेगा, है ना। यानी कि बारह परसेंट तो मेरे को मिलेगी मिलेगी और तीन परसेंट प्लस में मिलेगी। तो हम क्या करेंगे, आप जानते हैं हम इसे तीन परसेंट यहाँ पर बोनस और दे देंगे। तो आप अगर चौदह हज़ार का तीन परसेंट बोनस देना चाहते हैं तो इन दो जीरो से चौदह तिया बयालीस, चार सौ बीस रुपये से बोनस और देना पड़ता मुझे, है ना, क्योंकि जो इनकम मैंने इसे नहीं दी होगी वो चार सौ बीस रुपये में और दे दूंगा। तो आप बताओ इसमें पहले हमें कितना दिया हुआ है कि यदि सेल्समैन कुल बिक्री से अपनी कमाई हटाकर, कमाई हटाकर मतलब समझ रहे हैं, उसने अपना डोनेशन हटा दिया, बहत्तर हज़ार छः सौ सत्तर रुपये कंपनी को देता है। कितने देता है? बहत्तर हज़ार छः सौ सत्तर रुपये कंपनी को देता है। तो कुल बिक्री बताओ, तो हमें बतानी है कुल बिक्री। आप ये बताओ उसने अपनी कमीशन हटा दी होगी बहत्तर हज़ार छः सौ पचास, बहत्तर हज़ार छः सौ सत्तर, सॉरी बहत्तर हज़ार छः सौ सत्तर रुपये उसने दिए हैं। किसको दिए हैं ये बहत्तर हज़ार छः सौ सत्तर? कंपनी को दे दिए हैं। लेकिन आप जानते हैं कि उसे इतने रुपए मुझे और देने चाहिए थे, किसे? सेल्समैन को, क्योंकि हमने ये सेल्समैन को नहीं दिए हैं। तो हम क्या करेंगे, इसमें से इसे घटा लेंगे। क्यों घटा रहे हैं? क्योंकि इसे कंपनी ने ये तीन परसेंट बोनस नहीं दिया था, ये हमने किसकी साइड से दिया है? अपनी साइड से, ताकि हम ओवरऑल पर पंद्रह परसेंट का क्या बना लें, आप कहेंगे हम पंद्रह परसेंट का बना लें कमीशन। तो आप जानते हैं कि कंपनी ने चार सौ बीस रुपये इसको नहीं दिए, इसी धन में से तो ये चार सौ बीस रुपये रखेगा, तो हमने घटा लिया। तो आप जानते हैं जीरो, इधर हो जाएगा पाँच, इधर हो जाएगा दो, इधर हो जाएगा बहत्तर पच्चीस, यानी कि उसने इतने रुपए कंपनी को देने थे, इतने रुपए कंपनी को देने थे। आप ये बात बताओ, कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट होती है, अगर पंद्रह परसेंट उसका कमीशन हो गया तो पिचासी परसेंट क्या होगा, उसने कंपनी को दिया होगा। क्या दिया होगा, पिचासी परसेंट कंपनी को दिया होगा। तो आप जानते हैं कि पिचासी परसेंट की ही तो वैल्यू ये है बहत्तर दो पाँच जीरो। अगर आप पिचासी से किसको काटेंगे, बहत्तर दो सौ पच्चीस को काटेंगे, पिचासी से बहत्तर दो सौ पच्चीस को काटेंगे तो I think ये आठ, आठ बार ही कटेगा शायद, आठ पंजे चालीस, ये पिचासी बार कटेगा। तो आप इससे इसको काट कर देखो, डिवाइड करके देख लेते हैं कि बहत्तर दो पाँच जीरो को अगर हम एटी फाइव से डिवाइड करते हैं तो आप जानते हैं ये कितनी बार जाएगा, आठ बार जाएगा, आठ अट्ठे चौंसठ होता है, तो आठ पंजे चालीस का जीरो हासिल लगा चार, आठ अट्ठे चौंसठ और ये अड़सठ हो जाएगा। आपने उतार लिया जीरो पाँच दो, यहाँ पर कितना बचा चार। तो अब I think ये जाएगा आपका पाँच बार, है ना, पाँच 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 अट्ठे चालीस होता है, तो पाँच पंजे पच्चीस का पाँच हासिल लगा दो, पाँच अट्ठे चालीस और दो बयालीस, यानी कि ये आठ सौ पचास बार कट रहा है इससे पूरा पूरा। तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, आप कहेंगे आठ सौ पचास। तो आप जानते हैं कि हमें बनाना है सौ परसेंट की वैल्यू, क्योंकि सौ परसेंट हमारी कुल बिक्री रही होगी। तो बस यहाँ पर अगर आपको दो जीरो चिपकाने हैं तो इधर सौ परसेंट, तो इधर भी कितना हो जाएगा, ये टोटल पिचासी हजार की उन्होंने क्या की होगी, पूरी बिक्री की होगी। किसने, सेल्समैन ने। तब जाके उसको कितने रुपए की इनकम हुई होगी, जो उसकी पंद्रह परसेंट है। अब देखो अगर पूछा होता हमसे कि भाई सेल्समैन ने कितने की इनकम की हुई है, तो आप जानते हैं कि हंड्रेड परसेंट है पिचासी हजार, है ना, कितना है पिचासी हजार। अब देखिए उस पर टोटल पंद्रह परसेंट की उसे क्या हुई है कमीशन, तो आप पंद्रह परसेंट की क्या निकाल सकते हैं कमीशन, और उसमें से हमें कितना घटाना पड़ेगा चार सौ बीस, क्योंकि ये चार सौ बीस सेल्समैन को हमने अपनी साइड से दिए थे, कंपनी ने नहीं। तो बस I hope अब आपको ये बात क्लियर हो गई हो गई। तो चलिए और एक ऐसा ही क्वेश्चन लेते हैं और उसे भी सॉल्व करते हैं। जैसे इसमें दिया हुआ है कि एक कंपनी अपने विक्रेता को कुल बिक्री पर आठ परसेंट कमीशन देता है तथा पंद्रह हजार से ऊपर की बिक्री पर तीन परसेंट बोनस और देती है। सेम क्वेश्चन है वही, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक कितने तक पर दे रहा है, आठ परसेंट कमीशन देता है। कब तक, जब तक वो पंद्रह हजार कमाता है। तुमने कह दिया भाई पंद्रह हजार कमाएगा वो, तो आठ परसेंट, पंद्रह हजार से अगर वो ज़्यादा कमाता है तो आठ परसेंट तो उसे कमीशन मिलता ही है, लेकिन तीन परसेंट बोनस और मिलता है। तो हमसे बोला हुआ है कि यदि सेल्समैन कुल, कुल बिक्री से अपनी कमाई हटाकर शेष पचपन हजार छः सौ तीस, पचपन हजार छः सौ तीस रुपये कंपनी को दे देता है, पचपन हजार छः सौ तीस रुपये क्या देता है, कंपनी को जमा कर देता है, तो कुल बिक्री हमें बतानी है। देखिए सेम क्वेश्चन है और हम सेम काम करेंगे। हम क्या करेंगे, इसे तीन परसेंट यहाँ पर कमीशन और दिला देंगे, तो घटेगा इसमें से ही। क्यों घटेगा, इसके पास तीन परसेंट का पैसा थोड़ी रखा है, इसने तो कंपनी को दे दिया। अब अगर हम इसे कमीशन दे रहे हैं पंद्रह हजार का तीन परसेंट, तो पंद्रह हजार का तीन परसेंट का मतलब परसेंट हटाएंगे सौ नीचे, तो यहाँ से यहाँ कट गया पंद्रह तीन पैंतालीस, यानी कि चार सौ पचास रुपये, चार सौ पचास रुपये से कमीशन और दिया जाता। अब ये और कमीशन दिया कहाँ से जाएगा? इसने जो कंपनी को दिया हुआ है पैसा, तो हम इसमें से घटा लेंगे, यानी कि 450 अगर मैं इसमें से घटाऊं तो आप जानते हैं यहाँ जीरो हो जाएगा, तेरह में से पाँच गए आठ, यहाँ बचा आपका पाँच, यहाँ पर एक हो जाएगा पचपन एक सौ अस्सी, कितना बचेगा? पचपन एक सौ अस्सी। अब ये जो पचपन एक सौ अस्सी रुपये हैं ये क्या है? कंपनी को दिए गए हैं। अब एक बात बताओ, आठ और तीन कितना होता है? ग्यारह, यानी कि उसने ग्यारह परसेंट कमीशन रखने के बाद ही तो ये कंपनी को दिए होंगे। तो आप जानते हैं ग्यारह परसेंट की वैल्यू कितनी है? सॉरी हंड्रेड परसेंट होती है कोई चीज़, उसने ग्यारह परसेंट अपनी कमीशन काट ली, तो यहाँ पर कितना बचा आपका? एटी नाइन परसेंट। क्या बचा आपका? एटी नाइन परसेंट। और इसी की वैल्यू, यही तो एटी नाइन परसेंट जो धन है उसने कंपनी को दिया होगा, क्योंकि ग्यारह परसेंट तो अपना उसने कमीशन काट लिया। तो आप कहेंगे एटी नाइन की जो वैल्यू है, एटी नाइन परसेंट की वैल्यू वो है कितनी है? पाँच पाँच एक आठ जीरो। इतनी हमें बनानी, कितने की वैल्यू हमें बनानी है? सौ की वैल्यू। तो आप जानते हैं कि इससे ये डिवाइड करके देख लेना, बासठ बार पूरा पूरा कट जाएगा, कितना बनेगा? एक परसेंट की वैल्यू जो आएगी वो एक छः सौ बीस आएगी। कितनी आएगी? छः सौ बीस। आप डिवाइड करना है इससे छः सौ बीस आ जाएगी। हमें कितने की बनानी है? आप जानते हैं सौ परसेंट, क्योंकि कंपनी की इनकम तो सौ परसेंट होगी ना, उसी में से उसने कमीशन दे दिया होगा। तो बासठ हज़ार हमारी क्या हो जाएगी टोटल बिक्री हुई होगी, तब जाकर आपके सेल्समैन को कितने रुपए की कमाई हुई होगी? तो आपको निकालना है पंद्रह परसेंट। देखिए यहाँ पर हमें कमाई नहीं निकालनी, वरना अभी मुझे क्या करना पड़ता है इसका बासठ हज़ार छः सौ का ग्यारह परसेंट, सॉरी क्या निकालना पड़ता? ग्यारह परसेंट। और उसमें से भी मुझे कितने रुपए और घटाने पड़ते? चार सौ पचास। क्यों घटाने पड़ते? क्योंकि ओवरऑल पर ग्यारह नहीं मिल रहा है, इतने पर हमें क्या मिल रहा है? पंद्रह। आप ऐसे भी कर सकते हैं कि बासठ हज़ार में से पहले पंद्रह परसेंट घटा लें, फिर पहले आठ परसेंट निकालें और फिर उसका टोटल का कितना निकालें? ग्यारह परसेंट। यहाँ पर ऐसे कर सकते हैं कि ओवरऑल पर कितना निकाल सकते हैं आप, ग्यारह परसेंट निकाल लो और उसमें से क्या कर लो, चार सौ पचास माइनस कर लो। तो I hope आपको अब ये क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे। देखिए वीडियो को जरूर रुक रुक कर देखें, खुद से करने की कोशिश करें, सॉल्व करेंगे तभी जाके कुछ समझ में आएगा। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं ऐसा ही, जैसे हमें इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक व्यक्ति को एक व्यक्ति को दस हज़ार से ऊपर की बिक्री करने पर पाँच परसेंट कमीशन मिलता है। मतलब अगर वो दस हज़ार से ऊपर की बिक्री करता है तो इस बार इधर लिखेंगे, क्योंकि दस हज़ार की बिक्री करता है तो पाँच परसेंट उसे क्या मिलता है? कमीशन मिलता है। परंतु दस हज़ार से दस हज़ार से नीचे की बिक्री पर चार परसेंट का कमीशन मिलता है। तो हमें बोला हुआ कि दस हज़ार से अगर वो नीचे की बिक्री करेगा तो उसे कितना मिलेगा? चार परसेंट का बोनस मिलेगा।
चार परसेंट का यहाँ कमीशन मिलेगा, कमीशन मिलेगा। यदि वह कमीशन लेने के बाद कंपनी को इकतीस हज़ार नौ सौ रुपये दे देता है, कितने दे देता है? इकतीस हज़ार नौ सौ रुपये। तो अपना उसने कमीशन काट लिया होगा इकतीस हज़ार नौ सौ रुपये उसने कंपनी को दिया। तो हमसे बोला कि कुल बिक्री, सेम क्वेश्चन देखिए अब दिक्कत क्या है यहाँ पर कि हम इसको एक परसेंट और दे देंगे, क्या दे देंगे? एक परसेंट और दे देते हैं। या फिर हम ऐसा करते हैं, हमसे किस क्वेश्चन में बोला हुआ है कि एक व्यक्ति को दस हज़ार रुपये की बिक्री करने पर पाँच परसेंट कमीशन मिलता है, गलत कर दिया इसमें, यहाँ पर दस हज़ार पर पाँच परसेंट कमीशन मिलता है इसको, तो इस पर कितना मिलता है? पाँच परसेंट, और इस पर मिलता है चार परसेंट, कि दस हज़ार से ऊपर की बिक्री करता है तो चार परसेंट कमीशन मिलता है। तो अब एक बात बताइए, अगर इसको यहाँ पाँच परसेंट कमीशन मिला हुआ है और यहाँ एक चार परसेंट कमीशन मिला हुआ है, तो हम इसको एक परसेंट नहीं दे सकते। क्यों नहीं दे सकते इसको एक परसेंट और कमीशन यहाँ पर? क्योंकि मुझे दस हज़ार से ऊपर की बिक्री नहीं पता है ना। अगर मुझे पता होता कि ये बारह हज़ार की बिक्री कर रहा है तो मैं इसका एक परसेंट दे देता और क्या कर लेते हम इसमें से घटा लेते। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको जो यहाँ पर एक परसेंट एक्स्ट्रा मिली हुई है इसको हम क्या कर देंगे, एक परसेंट एक्स्ट्रा जो मिली हुई है उसी को इससे वापस ले लेंगे। तो दस हज़ार का अगर आप एक परसेंट निकालेंगे तो वो कितना आएगा, आप कहेंगे सौ रुपये आ जाएगा। यानी कि इसको दस हज़ार की बिक्री करने पर जो सौ रुपये एक्स्ट्रा दिए हैं कंपनी ने, हम वो क्या कर लेंगे, वापस ले लेंगे। तो कंपनी को इसने कितने रुपए दिए थे, आप कहेंगे इसने दिए थे इकतीस हज़ार नौ सौ। अब ये जो सौ रुपये है ये कंपनी को और वापस कर देगा। क्यों वापस कर देगा? क्योंकि इसको दस हज़ार तक पर कितना पाँच परसेंट बोनस मिल रहा था। कितना मिल रहा था? पाँच परसेंट बोनस या फिर कमीशन मिल रहा था। लेकिन दस हज़ार से अगर ये ऊपर की बिक्री करता है तो इसे चार परसेंट की ही मिल रही है। तो हम क्या करते हैं, जो इसको एक परसेंट एक्स्ट्रा मिल रही है, एक परसेंट एक्स्ट्रा जो मिल रही है वो हम इससे ले लेते हैं वापस कि भाई तुझे सौ रुपये और नहीं मिलेंगे, तुझे टोटल पर चार परसेंट ही मिलेगा। अगर ये सौ रुपये से नहीं मिलेंगे तो ये कंपनी को जाएंगे। तो आप अगर इसमें कंपनी में जोड़ेंगे सौ रुपये तो आप जानते हैं जीरो जीरो तो कितना हो जाएगा ये बत्तीस सौ रुपये। कितना हो जाएगा, इकतीस बत्तीस दो जीरो, तो बत्तीस हज़ार रुपये। क्या हो जाएगा, बत्तीस हज़ार रुपये से कंपनी को देने चाहिए थे। आप एक बात बताओ, सौ परसेंट टोटल होता है कोई भी चीज़ कितनी होती है, सौ परसेंट। इसमें से अगर इसने चार परसेंट अपना कमीशन रखा होगा तो बाकी का नाइन्टी सिक्स किसको दिया होगा, तो आप कहेंगे यही तो इसने कंपनी को दिया होगा नाइन्टी सिक्स। अब यही नाइन्टी सिक्स की वैल्यू बत्तीस हज़ार रुपये है या नहीं है, तो आप कहेंगे नाइन्टी सिक्स परसेंट की जो वैल्यू है वही कितनी है आपकी, बत्तीस हज़ार। तो आप जानते हैं नाइन्टी सिक्स जो है एक परसेंट यहाँ रहने दो और बत्तीस हज़ार बटे नाइन्टी सिक्स। हमें कितने परसेंट की वैल्यू बनानी होती है, आप जानते हैं हमें बनाना है सौ परसेंट, क्योंकि जो कंपनी की टोटल बिक्री हुई है वो आपकी कितनी है, आप कहेंगे वो हमारी सौ परसेंट। अगर ये सौ परसेंट है तो आपको तो पता है यहाँ पर दो जीरो लगाने हैं, तो यहाँ दो जीरो लगाएंगे तो यहाँ पर भी दो जीरो, यानी कि सौ की मल्टीप्लाई कर देंगे। आप जानते हैं कितनी बार में कटेगा, तीन बार में। तो ये जो पूरी वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, तीन और दो पाँच जीरो, ये ही आपका टोटल जगह एक हज़ार सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, एक लाख बटे तीन, यानी कि उसने जो टोटल बिक्री की होगी वो कितनी की होगी, एक लाख बटे तीन, इतने रुपए की उसने बिक्री की होगी, तब जाके कहीं उसने इकतीस हज़ार नौ सौ रुपये कंपनी को दिए होंगे। अब देखिए जो इससे पहले के क्वेश्चंस थे यहाँ पर एक्स्ट्रा मिल रहा था उसको तीन परसेंट, तो हम क्या करते थे, यहाँ पर कम था तो हम इसे तीन परसेंट दे देते थे और उसमें से घटा लेते थे। लेकिन अब की बार क्या हुआ, अगर ये दस हज़ार तक की बिक्री करता है तो उसे कितने रुपए मिलेंगे भाई, पाँच परसेंट कमीशन मिलेगा। लेकिन अगर वो दस हज़ार से ऊपर की बिक्री करता है तो उसे मिल रहा है चार परसेंट। तो यहाँ पर जो इसको एक परसेंट एक्स्ट्रा मिला है, यही हम क्या कर रहे हैं, इससे छीन ले रहे हैं। एक परसेंट अगर मैं इससे वापस ले लूँ तो यानी कि बारह दस हज़ार का एक परसेंट आप निकालेंगे, यानी कि सौ रुपये इसको यहाँ पर एक्स्ट्रा दिए गए होंगे। तो मैंने जैसा आपको बताया कि आपको ओवरऑल पर सेम बनाना है, कि सेम कमीशन चाहिए उसको, है ना, ओवरऑल ओवरऑल पर। तो चार परसेंट, अब यहाँ पर भी हमने एक परसेंट इससे वापस ले लिया तो यहाँ पर भी कितना बचा, चार परसेंट। तो आप कह सकते थे ओवरऑल पर चार परसेंट था। तो यहाँ देखिए छियानवे परसेंट की वैल्यू की है, आप एक्स का भी छियानवे परसेंट करते तो वही आता। जो हम यहाँ पर सौ परसेंट निकाल रहे हैं, ये देखिए ये जीरो नहीं है, ये परसेंट का है, ठीक है, कहीं कंफ्यूज हो। तो अगर आप एक्स भी करते, जैसे मैंने दो क्वेश्चन में एक्स कराया था, अब हम खुद ही समझदार हैं कि ये छियानवे परसेंट की वैल्यू कितनी है, बत्तीस हज़ार है, और हमें हंड्रेड परसेंट की वैल्यू बनानी होती है तो वो आ जाएगी आपकी जो भी है वो देख लेना आप, एक लाख बटे तीन। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा, और सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को। और अगर आपको इन क्वेश्चंस में कोई दिक्कत है तो इस टाइप के क्वेश्चंस आप मेरे व्हाट्सएप नंबर जो मैंने आपको दिया हुआ है उस पर ज़रूर शेयर करें, ताकि मैं आपको अच्छे से अच्छा सॉल्यूशन इसका प्रोवाइड करा सकूं। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।